बाद जिस तरीके से विकेट गिरी है, प्रभसिमरन सिंह आउट हुए हैं, उसके बाद से लगातार विकेट गिरती गई गिरती रही, संभलने का मौका ही नहीं दिया गुजरात ने। आज गुजरात ने तीन स्पिनर्स को खिलाया। इस विकेट पे जहां हमें देखने को मिलता है कि फास्ट बॉलर ज्यादा विकेटें लेते हैं, लेकिन आज यहाँ पे साई किशोर ने काम करा, ठीक है। यहाँ पे आज साई किशोर ने चार विकेटें ली, आपके Rashid Khan ने एक विकेट ली और नूर अहमद ने दो विकेटें ली। तो यहाँ पे स्पिनर्स ने आज काम करते हुए दिखाया कि भैया ठीक है, तेज गेंदबाजों ने भी काम किया हुआ है इस विकेट पे, चंडीगढ़ की विकेट पे, लेकिन आज हम काम करके दिखाएंगे। हमारे स्पिनर्स, तीन स्पिनर्स आज खिलाने का फैसला करा शुभमन गिल कप्तान ने, जो कि उनके हक में गया। 142 रनों पे पंजाब की टीम को रोक दिया है। 20 ओवर पूरे खेले लेकिन 10 विकेट गिरा दिए अपने। 142 रन पे आखिरी बॉल पे हरप्रीत सिंह भाटिया आउट हो गए, जो कि 19 बॉलों पे केवल 14 रन बना सके, रन आउट हुए। लेकिन अगर स्कोर कार्ड की बात की जाए, पावर प्ले में सैम करन कप्तान और साथ में प्रभसिमरन सिंह ने एक अच्छी सदी हुई शुरुआत करी, बावन रनों की पार्टनरशिप करी। पावर प्ले का आखिरी ओवर चल रहा था, तीसरी बॉल पे मोहित शर्मा ने आउट कर दिया प्रभसिमरन सिंह को। 21 बॉलों पे 35 रन बनाए प्रभसिमरन ने। आ, अच्छी खेल रहे थे, अच्छी पारी खेल रहे थे, लेकिन रिद्धिमान शाह के हाथों वो आउट हो जाते हैं। उसके बाद आपके राइली रूसो आते हैं। राइली रूसो का तो मेरे को आईपीएल में समझ नहीं आता, वो बाकी लीग्स में पता नहीं कैसे रन बना देता है, आईपीएल में आते ही उसकी सारी बैटिंग एकदम एक्सपोज हो जाती है कहीं ना कहीं, अगर देखा जाए तो वो परफॉर्म ही नहीं कर पाता। तो राइली रूसो एक बार फिर से सात गेंदों पे नौ रन बनाकर आउट हुए। फिर जितेश शर्मा, जितेश शर्मा का ये सीजन बिल्कुल ही खराब जा रहा है। मतलब जितनी एक्सपेक्टेशन थी कि इंडियन टीम में खेल चुके हैं अब और बेहतर करते हुए दिखेंगे, पिछले सीजन जैसे करके आ रहे थे, लेकिन इस सीजन उनका बिल्कुल ही ऑफ ट्रैक चल रहा है। मतलब 12 गेंदों पे 13 रन, एक छक्का लगाया केवल उन्होंने, आउट हो गए। फिर से साई किशोर की बॉल पे वो आउट हुए। उसके बाद लियम लिविंगस्टोन छह रन बनाकर, वो भी नौ गेंदों पे छह रन बनाकर आउट हुए। फिर shashank singh आज आ, बिल्कुल उलट खेलते हुए दिखे, 12 गेंदों पे 8 रन बनाए आज इन्होंने, साई किशोर का दूसरा शिकार बने। उसके बाद साई किशोर ने ही कैच पकड़ा था उनका। उसके बाद आशुतोष शर्मा, आ, एक टाइम को लग रहा था कि shashank singh और आशुतोष शर्मा एक साथ क्रीज पे थे, हमें लगा कि आज आ, दोनों फिर से कुछ धमाकेदार पारी खेलेंगे, लेकिन भैया कितनी मतलब कितनी पारियां बस यही दोनों खेले है ना, चार पांच मैच, चार मैच आई थिंक इन्होंने लगातार वो इनिंग को आपके संभाला है। आ, लेकिन उसके बाद ये पिछला जब गुजरात का मुकाबला खेले थे वहीं से इन्होंने अपनी पारियां खेलनी शुरू हुई थी, लेकिन कब तक ये करेंगे, आज नहीं चला इनका बल्ला। 12 बॉलों पे shashank ने 8 रन बनाए, Ashutosh Sharma ने 6 बॉलों पे 3 रन बनाए और आउट हो गए। साई किशोर ने ही आउट करा, 4 विकेट साई किशोर ने ली है बाय द वे. वहीं हरप्रीत सिंह भाटिया इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आए, लेकिन वो 19 बॉलों पे 14 रन बना के गए। हरप्रीत बरार ने जरूर 12 गेंदों पे उनतीस रन बनाए आखिरी के कुछ ओवरों में, चार चौके लगाए, एक छक्का लगाया, 241 का स्ट्राइक रेट रहा, जिसके दम पे 142 का आप टारगेट यहाँ पे रख पाए, मतलब 143 का 142 तक आप पहुंच पाए। हर्षल पटेल 0 पे आउट हुए, मोहित शर्मा का दूसरा शिकार, जबकि कगिसो रबाडा नाबाद लौटे एक रन बना के।
अगर बॉलिंग की बात की जाए तो यहाँ पे अजमतुल्ला उमरजई ने दो ओवर में तेरह रन, संदीप वॉरियर ने एक, एक ओवर में ही इक्कीस रन दिए, जिसके बाद उनको बॉलिंग के लिए भी नहीं बुलाया गया। मोहित शर्मा चार ओवर में बत्तीस रन देके एक बार फिर से अच्छी गेंदबाजी करी, दो विकेट इन्होंने अपने नाम करे। Rashid Khan चार ओवर में पंद्रह रन, बहुत ही किफायती गेंदबाजी, एक विकेट इन्होंने अपने नाम किया। नूर अहमद दो विकेट इन्होंने अपने नाम करे, चार ओवर में बीस रन। तो आज स्पिनर्स ने वो काम करा है, विकेट आप देख रहे हैं कि स्पिनर्स को कितनी मदद करते हुए दिखी है। उसके बाद साई किशोर चार ओवर में तैंतीस रन, चार विकेट, तो यानी कि सात विकेट आपके स्पिनर्स ने निकाल के दी है यहाँ पे। वहीं पे शाहरुख खान ने भी एक ओवर डाला, सात रन उन्होंने भी दिए, विकेट आ गया था उनको भी, लेकिन बॉल मिस कर रही थी, रिव्यू लेने के बाद हरप्रीत बच गए थे। तो यहाँ पे इस तरीके की आ, स्कोर कार्ड देखने को मिला। 20 ओवर में 142 रनों पे पूरी टीम सिमट गई। उम्मीद थी कि पंजाब की टीम यहाँ पे अच्छा करेगी। पावर प्ले अच्छा गुजरा मेरे हिसाब से, डिसेंट था पावर प्ले इनका। पावर प्ले के बाद इनको जो बाकी बल्लेबाज आए उनको थोड़ा सा स्ट्राइक रेट यहाँ पे बढ़ाने की जरूरत थी, लेकिन पंजाब के लिए वो कर नहीं पाए। बाकी बल्लेबाज अगर देखा जाए, Liam Livingstone, Rilee Rossouw, Shashank Singh, Ashutosh Sharma, ये चार बल्लेबाज जो मिडिल ऑर्डर इनका फेल हुआ है आज। टॉप ऑर्डर में कहीं ना कहीं वो चले, लेकिन उसके अलावा और कोई यहाँ पे चलता हुआ दिखा नहीं। I think मेरा मानना था कि सैम करन वो चार तीन पे ही अच्छा खेल रहे थे, चार पांच पे राइले रूसो से आप ओपन करा सकते हैं। अगर आपको जॉनी बेस्ट्रो के साथ नहीं जाना है तो राइले रूसो को आप और ऊपर भेजिए, ओपन के लिए भेजिए। I think may be वो थोड़ा बेहतर कर सकेंगे। लेकिन सैम करन ने खुद को ऊपर खिलाने का फैसला किया, जो कि अभी तक टीम को बैकफायर करते हुए दिख रहा है, क्योंकि सैम करन जब फिनिशर के तौर पे I think खेलते हैं, मिडल ऑर्डर में जब खेलते हैं तो ज़्यादा बेहतर दिखते हैं खेलते हुए। पावर प्ले में अभी तक दोनों मैचेस में उन्होंने ओपनिंग करी है, कुछ खास किया नहीं है, तो जिस वजह से पंजाब की टीम एक बार फिर से आरसीबी की तरह ही नक्शे कदम पे जिस तरीके से कोलैप्स हुआ है इनका भी, आरसीबी भी एक टाइम पर लग रही थी कि मैच एकदम यहां से निकाल जाएगी, लेकिन वो भी उसने भी वो बीच के दो ओवरों में अट्ठारह रन के अंदर अपने चार विकेट गंवा दी। वैसी ये भी करते हुए दिखी है कि छठे ओवर तक ये सही चल रहे थे, मतलब पांचवें ओवर तक सही चल रहा था गेम, लेकिन उसके बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद ये विकेट गंवाते गए और फिर अंत में वो तो हरप्रीत सिंह हरप्रीत बरार का भला हो कि भाई उसने उनतीस रन बना दिए और स्कोर को यहां तक पहुंचा दिया। अब 142 रन, एक रन पे भी हालांकि पंजाब की टीम लड़ गई थी राजस्थान के खिलाफ, लेकिन ये भैया गुजरात है, यहां पे क्या ये लड़ पाएंगे, यहां पे ये लड़ पाएंगे या नहीं लड़ पाएंगे, ये देखना वाली बात होगी, क्योंकि बॉलिंग है इनके पास, बॉलिंग इनके पास भी अच्छी बॉलिंग है, बट आप देखें जैसे यहाँ पे इनके पास अर्शदीप है, कगिसो रबाडा है, हर्षल पटेल है। स्पिनर्स में अगर देखेंगे तो हरप्रीत बरार आपको दिख रहे हैं। आ, उसके अलावा आप देखिए इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे ये राहुल चहर को अगर बुलाते, लेकिन इन्होंने हरप्रीत सिंह भाटिया को बुला लिया, इंपैक्ट प्लेयर का ये यूज ही नहीं कर पाएंगे। तो कहीं ना कहीं एक बार फिर से ये मुश्किल, लियम लिविंगस्टोन जरूर है वहां पे एक जो गेंदबाजी करते हैं, तो कहीं ना कहीं इनके पास स्पिनर्स है नहीं। अब वहां पे उन्होंने तीन स्पिनर्स खिलाए और तीन स्पिनर्स ने चार सात विकेटें निकाल दी हैं। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इनके लिए मुश्किल होने वाली है कि ये किस तरीके से अब अपनी ये 142 रन का टोटल जो है इसको कैसे अब डिफेंड किया जाए, आ, क्योंकि मुश्किल है आ, ये टारगेट डिफेंड करना आपके लिए बहुत मुश्किल है। इतने कम टारगेट को आप डिफेंड करने जाएंगे वो अंत में कहीं ना कहीं आप आ, हम सपोर्ट तो भैया जीटी को, आज जीटी को मैं भी, क्योंकि जीटी यहाँ पे जीतते हुए दिख रही है। पंजाब तो भैया ऐसा लग रहा था कि पंजाब जी, पंजाब स्टार्टिंग में, लेकिन यहाँ पे बॉलिंग कैसी करती है उस पर निर्भर करेगा, लेकिन बैटिंग खराब हुई है। तो 142 आई थिंक टारगेट, क्योंकि दूसरे इनिंग में यहाँ पे चेस करना भी आसान बनता है। तो सेकंड इनिंग में पंजाब की टीम यहाँ पे चेस करते हुए, मतलब गुजरात की टीम चेस करते हुए यहाँ पे आसानी से मेरे को लग रहा है कि जीत हासिल कर सकती है। हालांकि उनके पास भी अगर देखा जाए तो साई सुदर्शन और शुभमन गिल को छोड़ के और किसी बल्लेबाज ने रन बनाए नहीं है। शाहरुख खान भी खेल रहे हैं, अजमतुल्ला उमरजई भी खेल रहे हैं, लेकिन इन्होंने भी उतनी कुछ खास परफॉर्मेंस दी नहीं है। तो पंजाब के पास करने के लिए क्या है कि पंजाब की टीम का कगिसो रबाडा और अर्शदीप सिंह का सबसे जरूरी यहाँ पे रोल बन जाता है कि ये शुभमन गिल और साथ में आपको साई सुदर्शन, इनको अगर इन्होंने विकेटें दिला दी पावर प्ले के अंदर तो कहीं ना कहीं मुकाबला फंसता हुआ दिख सकता है। पंजाब की टीम इस मुकाबले में वापसी कर सकती है और मेरा मानना है कि पंजाब की टीम आखिरी तक लड़ेगी जरूर, क्योंकि पंजाब ने अभी तक तो लड़ाई लड़ी है, पंजाब की टीम ने अभी तक लड़ाई लड़ी है और वो इस मुकाबले में भी लड़ाई लड़ेगी। और अगर उनके गेंदबाजों ने खास करके कगिसो रबाडा और अर्शदीप सिंह, इन तीन पे मेरी आ, मतलब इन दो पे मेरी निगाहें रहने वाली कि ये पावर प्ले में अगर इन्होंने दो तीन विकेटें दिला दी ना, मैं पक्का कह रहा हूं मैच फंस जाएगा, मैच फिर स्लो हो जाएगा और वो आखिरी ओवर तक जाने वाला है मैच। अब पिच बैटिंग पिच तो नहीं लग रही, शायद पंजाब भी ले जाए। आप देखिए बैटिंग पिच तो नहीं, क्योंकि स्पिनर्स ने यहाँ पे अच्छी गेंदबाजी भी करी। आप स्पिनर्स को देखें तो गुजरात के स्पिनर्स ने अच्छी बैटिंग भी करी और शुभमन गिल ने पिच को अच्छा रीड करा कि भैया यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को लग रहा है कि विकेट थोड़ी सी स्लो है, आ, दिख रही है, वहां पे आप थोड़े सा ग्रिप देखने को मिली, तो वहां पे इन्होंने तीन स्पिनर्स खिलाने का फैसला किया। तो कहीं ना कहीं जीटी की टीम, वही मैं कह रहा हूँ, जीटी की टीम घटिया खेल रही है तबरेज। आ, क्यों खेल रही है? क्योंकि वो शुभमन गिल और साई सुदर्शन के अलावा कोई बैट्समैन अभी तक चला नहीं है। आ, मिलर वगैरह भी यहाँ पे उतना, मिलर का भी एक ही मैच चलते हुए देखे हैं, उसके अलावा आप देखें तो यहाँ पे उतना कुछ खास किया नहीं। राहुल तेवटिया ने वहां पे जरूर करा, लेकिन शुभमन गिल और साई सुदर्शन अगर आउट हो जाते हैं तो मेरा मानना है कि ये मुकाबला फंसते हुए आपको दिख सकता है। पंजाब की टीम मुकाबले को आगे खींच सकती है। तो कहीं ना कहीं जरूरी है कि ये पहले शुभमन गिल को आउट करें, कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह वहां पे आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे स्टार्टिंग में, तो भैया ये कहीं ना कहीं ये दोनों से उम्मीद है। और फिर हर्षल पटेल, डेथ ओवर तक तो हर्षल पटेल जाएगा तो वो पिट जाएगा, तो उससे अच्छी बात है कि वो मिडल ओवर्स में जो बॉलिंग करता है ना, मिडल ओवर्स में उसकी अच्छी बॉलिंग जाती है। वो पावर प्ले का आखिरी ओवर डाले या फिर इस तरीके से मतलब सातवें आठवें ओवर में वो अच्छी बॉलिंग करते हुए दिखता है, क्योंकि तब तक फील्ड रिस्ट्रिक्शन हट जाती है, तो उस टाइम थोड़ा सा कहीं ना कहीं वो उसका फायदा उठाता है और वो विकेटें निकाल के दे देता है। तो हर्षल पटेल से भी वही होगी कि मिडल ओवर्स में जो वो विकेट निकालने की एबिलिटी अपने पास रखता है वो निकाल के दे दे तो ये मुकाबला फंस जाएगा। उसके लिए अब विकेट भी देखो कि यहाँ पे स्पिनर्स ने अच्छा काम किया तो लियम लिविंगस्टोन के ऊपर भी अब जिम्मेदारी आ जाती है। हरप्रीत सिंह बरार, बरार भी हैं तो वो कैसी बॉल डालते हैं उस पर भी नजरें रहने वाली हैं। तो ये दोनों कहीं ना कहीं अगर खेलती है पंजाब जीतेगी, लिख के ले लो सिमरन। अरे भाई साहब देखते हैं पंजाब जीतती है या नहीं जीतती। पंजाब अगर जीत जाए तो भाई मजा आ जाए, क्योंकि पंजाब ने अभी तक बहुत लड़ाई लड़ी है। मेरा मानना सही में पंजाब अभी तक हर मैच में लड़ाई लड़ रही है लेकिन वो जीत नहीं पा रही है। तो कहीं ना कहीं पंजाब की टीम आज चाहेगी कि भैया अंत तक लड़े और जीते। मतलब आरसीबी ने भी पिछला मुकाबला बेशक आरसीबी भी हार गई है दिन वाला मुकाबला, बट उसने आखिरी तक लड़ा भाई, आखिरी बॉल तक उन्होंने लड़ी, लड़ाई लड़ी है। तो पंजाब की टीम भी वैसी है। आ, मेरा मानना है कि डीसी, पी, पंजाब और आरसीबी ये तीनों एक ही कैटेगरी की टीम है, आखिरी तक लड़ती है लेकिन वो फिर मुकाबला हार जाती है। लेकिन आज चाहेंगे कि भैया आखिरी तक लड़े और मुकाबला जीते कम से कम पंजाब की टीम। पिछली बार भी इन्होंने हराया है, ऐसा नहीं है कि इस टीम को इन्होंने हराया नहीं है। तो यहाँ पे एक बार फिर से वो काम करना है तो इनको भैया गेंदबाजी में थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, गेंदबाजी में इनको एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा। जो अभी तक 100% एफर्ट चल रहा था उसको थोड़ा सा यहाँ पे 200% एफर्ट लगाना पड़ेगा, तब जाके आप मुकाबले में आ, कुछ कर पाएंगे, नहीं तो भैया फिर तो फंस जाएगा मुकाबला, है ना, मुकाबला फिर फंसते हुए दिखेगा। और पहला ओवर ही आप देखिए कि कगिसो रबाडा डाल रहे हैं, तो रबाडा अगर यहाँ पे विकेट निकाल दे, हालांकि पहले ओवर में 7 रन दे दिए हैं, लेकिन यहाँ पे वही उम्मीद होगी कि ये जल्दी से जल्दी शुभमन गिल को, देखिए रिद्धिमान शाह का वैसी फॉर्म चल नहीं रहा है, आज चल गए तो पता नहीं, लेकिन अभी तक तो फॉर्म चला नहीं है रिद्धिमान शाह का, वैसे ही स्ट्रगल कर रहे हैं, वो 20-22 रन तक जाते हैं आउट हो जाते हैं। तो रिद्धिमान शाह वैसी फॉर्म नहीं है। डेविड मिलर एक मैच केवल चले हैं। शाहरुख खान अभी तक टेस्ट हुए नहीं है, शाहरुख खान भी वो जीरो वगैरह ज़्यादा स्कोर करा नहीं है, इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेले तो वो भी उतना कुछ खास करा नहीं है, तो उन पे, पे भी भरोसा नहीं है। अजमतुल्ला उमरजई ने भी अभी तक उतना कुछ खास करा नहीं है शुरुआती जो मुकाबले खेले थे, तो कहीं ना कहीं अच्छे से टेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे सैम करन कप्तानी बॉलिंग चेंजेस कैसे करते हैं वो बहुत देखना जरूरी है। अर्शदीप कगिसो रबाडा का यूज कैसे करते हैं, फिर खुद भी बॉल डालने आएंगे तो अपनी बॉलिंग में वो कैसे विकेट निकालते हैं, तो ये कहीं ना कहीं पूरा कप्तान का आज रोल रहने वाला है। क्योंकि 142 का जब टारगेट मिल जाता है तो वहां पे मेरा मानना है बॉलर से ज्यादा ना कप्तान का रोल बढ़ जाता है कि वो अपने बॉलर्स को कैसे रोटेट कर रहा है, कौन से बॉलर्स उसके लिए विकेट निकाल के दे सकते हैं, तो उनके ओवर्स को वो कैसे यूज कर रहा है वो सबसे जरूरी होता है। तो सैम करन को वो आज करना पड़ेगा कि जो कैसे उनके बॉलर्स को पिक करना पड़ेगा कि अगर अर्शदीप यहाँ पे बढ़िया कर रहे तो भैया उसको किस तरीके से ओवर डलवाना है। अगर उसने मान लो 2-3 विकेटें दिला दी आ, पहले 2 ओवरों में, तो क्या उसको पावर प्ले में एक और ओवर देना है या फिर बीच के ओवरों के लिए बचा के रखना है, मतलब बाद के ओवरों के लिए, तो वो कहीं ना कहीं वो सब देखने को मिलेगा। तो उस तरीके से अगर इन्होंने विकेट निकाल दी तो मेरा मानना है कि एक ओवर और एक्स्ट्रा दे दो, क्योंकि ये मैच 20 ओवर तक गया तो वैसे ही आपको जीटी जीतते हुए दिख जाएगी, है ना। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इस टीम को अगर करना है तो भैया इस टीम को अगर करना है तो फिर टीम थोड़ा सा और बेहतर करना चाहेंगी। चेजिंग में अच्छी कर रही थी टीम, सैम करन भी डुबाएगा पंजाब को, भाई डुबाएगा ही। आ, सुमन बिल्कुल बोला था ना पंजाब, बिल्कुल भाई आ, बोला था आपने कि पंजाब ने गलती कर दी है बैटिंग के लिए, और जिस तरीके की बैटिंग करी आ, उस तरीके से, क्योंकि गलती तो इन्होंने, अब कप्तान सैम करन ने सोचा कि टॉस जीत के बैटिंग करते हैं अच्छी खासी, तो विकेट अब देखते हैं कैसा विकेट बिहेव करता है। अब इन्होंने बैटिंग भी ऐसी कर दी कि इनको बॉलर भी अब देखिए कि उतने तेज गेंदबाज स्पिनर्स इनके पास ज़्यादा है नहीं, तो वो भी देखने वाली बात है कि ये स्पिनर्स लियम लिविंगस्टोन ये सब कैसे गेंदबाजी करते हैं, हरप्रीत बरार कैसी गेंदबाजी करते हैं। सबसे इनके पास तीन फास्ट बॉलर है इनके, तो इन्हीं से मेरे को लगता है कि यही अगर विकेट दिलाएंगे तभी ये मैच कुछ फंसने वाला है, है ना। तो देखते कैसा रहता है मैच। अभी तो दूसरा ओवर चल रहा है, नौ रन बना लिए हैं, वहां पे शुभमन गिल हैं, तो रिद्धिमान शाह भी हैं, साहा भी हैं, तो ये दोनों अगर अच्छी शुरुआत दिलाते गुजरात के लिए फिर आसान हो जाएगा, क्योंकि अगर इन्होंने विकेटें दे दी पहले पावर प्ले में, दो तीन विकेटें अगर गुजरात ने अपनी दे दी तो फिर पंजाब थोड़ा मैच को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा। तो देखते हैं पंजाब की टीम कहां तक पहुंचती है, मतलब इस मुकाबले को जीत पाती है या नहीं जीत पाती, उसके बाद आपसे मिलते हैं, है ना।